सोशल अड़ड़ा पर थोड़ा सा रुखते हों आजके मुद्बे पर लोगों की राय जान लेते हैं सोशल अड़ड़ा में आजका मुद्बा JNU कैंपस से जुड़ा है देशकी राजधानी दली के जेन्यू कैमपस में छेड़ चार और दो छात्राओं को अगवा करने की कोशश का आरूप लगा है जिसके बाद ये बड़ा सवाल खड़ा हो गया है कि क्या कॉलेज कैमपस भी लड़कियों के लिए सुरक्षत नहीं है जानकारी के मताबिक मंगलवार देDr. राथ को जेन्यू कैमपस में छेड़ चार और दो लड़कियों के अपहरन की कोशश की गई और आरोपियों की तलाश में जुट गई है। राजधानी की अपील की गई है। हमने कुछ लोगों से बात की और उनकी रायचानी है। बीती रात पांच लड़के आए जे एनियू में दो लड़कियों को हैरेच। क्या सूडेंट के साथ मारपीट की सुरक्षा की दृष्टी से कैसे आप इसे देखते हैं। में हम केंपस में शायद एक हफते पहले जे एनियू की एनियर्फ की रेंकिंग रिलीज हुई थे तो जे एनियू में उसको इंडिया की सेकेंड नंबर की बेस्ट यूनिवेस्टी की रेंके गोशित की जाती है। लेकिन जो इंसिडेंट परस तो हुआ है उससे आपको एक तो यूनिवेस्टी का जो सिक्यूरिटी लैप से आप उसके बारे में देख सकते हैं। कोई भी स्टुडेंट गेट खुला रहता है, कोई भी स्टुडेंट अंदर आ जाता है, चला जाता है बिना इंट्री के गार्ड्स वगएरा जो है एकदम इर्रिस्पॉंसिवल जो बिहेवियर है सिक्यूरिटी का, चाहिए वो स्टुडेंट के पृति हो या रीसेंट डे साम पे आपको कहीं जाएंगे, आपको क्या तो गार्ड्स अगर रात को आपको आपको निकल रहे हैं, तो जो रिंग रोड वगेरा वाला एरिया आप महां जाएंगे तो वहां पे आपको गार्ड्स कुछ नहीं करते मिलेंगे, सिर्फ सोते मिलेंगे, स्कूल एरियास जो ह वो अपने आपको safe message नहीं कर सकती है प्रिकि जो वो रशता है वहाँ पर एक भी security guard नहीं खड़ा रहता है जिम्मेदारी किसकी तै होती है जब ऐसे हाथ से होते हैं ऐसी घटनाए होती है वो भी college campus में जहां बचे पढ़ने आ रहे है देखे साफ तोर से इसकी पूरी जिम्मेदारी हमारी vice chancellor की है बगल में IIT का campus है वहाँ पर electronic verification होता है जो भी लोग आते हैं यहाँ पर आज भी pen और paper से काम चल ला है कहां जाता है इनका fund उसके बाद रास्तों में street lights नहीं है तो guards को क्या इस बात की भनक तक नहीं लगती है कि लोग शराप पी के अंदर आ रहे हैं और वो भी बाहरी लोग है वो car की entry होती है बकायदा number लिखाता है वहाँ पर guards खिरकी खोल के चेक करते हैं क्या खिरकी खोल के चेक करने पर यह नहीं पता चलता है इंगी भनक में रखती है कि अंदर लोग शराप पी के बैटे हुए है जिसमें प्रोफेसर के घर में जोरी हुई है और दो तीन ऐसी छेठानी घर में पहली हो सकती है लेकिन इसके लिए जो responsible authority है चाहिए वो जेन्यो का रेजिटार हो चीप सेक्रेटर ऑफिसर हो साइक्लोप्स एजन्सिस के उपर जेन्यो के शिकर का टेंडर है और भी इसके responsibility लेने को तैयार में है